हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है कि अभी हम लोग अलजेब्रा बीजगणित पढ़ रहे हैं और बीजगणित में इसके पहले चार लेक्चर हो चुका है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि आज हम लेक्चर नंबर फाइव बताएंगे। इसमें हम क्या-क्या पढ़ाए हुए हैं उसको थोड़ा सा हम रिकैप कर देते हैं। जैसा कि आपको पता है कि सबसे पहले मैंने आपको बताया था x plus one by x बराबर टू का केस, दूसरा बार बताया था इसी में दूसरा type x minus one by x बराबर माइनस टू, ये वाला केस बताए थे। फिर मैंने बताया था कि x plus one by x का वैल्यू p है तो आपका x square plus one by x square का वैल्यू, फिर आपको हम बताए थे x cube plus one by x cube का वैल्यू, और इसका हम टाइप, ये तो अलग दो टाइप, एक टाइप था, ये एक टाइप में आ रहा था। इसमें हम टाइप का क्या नाम दिए थे, low power to high power का बात हम लोग किए थे इसमें। जैसे x square plus one by x square है, इसी तरह से यहाँ पावर फोर हो सकता है, सिक्स हो सकता है, तो ये वाला टाइप भी आपको हम बता चुके हैं, यानी लो पावर से हाई पावर बता चुके हैं। आई बात समझ में। फिर हम लोग अगले टाइप में जब हम लोग गए थे तो वहां पे हम लोग बात किए थे high power to low power के बारे में हम लोग समझे हुए थे और उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस पे भी बात किए हुए थे, याद होगा। और फिर जो लास्ट वीडियो हुआ था उसमें हम आपको हम बताए हुए थे सेम पावर के बारे में हम बताए हुए थे और सेम पावर का बात बताकर हमने लेक्चर को खत्म किया था। जो भी बच्चे इस चैनल पे नए हैं या पीछे के वीडियो नहीं देखे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है, अनुरोध है, आग्रह है कि पहले जाकर पीछे वाला वीडियो देखें, क्योंकि सारे वीडियो इसमें अभी अलजेब्रा में लिंकअप है। अगर आप पहले वाले नहीं देखे हैं तो आगे वाला अभी वाला आपको समझ में नहीं आएगा। तो उन बच्चों से हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि ये वीडियो देखने से पहले पीछे वाले वीडियो देखें, नहीं तो ये समझ में नहीं आएगा। कुछ बच्चे को लगता होगा कि सर काफ़ी डिटेल से पढ़ा रहे हैं, तो उन बच्चे को जो नए बच्चे हैं, पुराने बच्चे तो जान रहे हैं कि हम मैथ का पूरा फाउंडेशन बैच लेकर आपको पढ़ा रहे हैं, इसलिए टाइम लग रहा है। तो अभी आपको यूट्यूब पे जो आपको फ्री कॉस्ट मिल रहा है, सारा आपको पूरा डिटेल में फाउंडेशन बैच की तरह मिल रहा है और आपको इसमें ऐसा ऐसा टाइप मिला मिलेगा देखने को कि जो आप पढ़े भी नहीं होंगे। बहुत सारे बच्चे पढ़े होंगे, लेकिन उसमें जो अगर हम रेशियो निकाले तो रेशियो ज़्यादा मिलेगा कि जो बच्चे बहुत सारे टाइप नहीं पढ़े होंगे। जैसे पीछे वाला टाइप में हम आपको बताए थे सेम पावर का कंसेप्ट, उसमें भी दिक्कत, बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़े होंगे, अगर उनको ऐसा क्वेश्चन अचानक मिल जाए तो दिक्कत होगी। तो सारे टॉपिक को हम आपको एक एक करके सारे टॉपिक को, थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हम पहले ही बोल दिए कि फाउंडेशन बैच है, और इस बार आपका जो डिलेट का सेट नहीं मिला इसलिए क्योंकि बाढ़ के कारण यहाँ लाइन प्रभावित किया था, लेकिन अगले वीक से फिर आपका जो दो सेट आपका चल रहा था डिलेट का हर सप्ताह में वो चलेगा। तो चलिए आज हम लोग आगे कुछ बात करते हैं। आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे ध्यान से समझिएगा।
हम फिर से कहना चाहेंगे कि जो बच्चे अगर इस चैनल पे नए हैं या जो बच्चे अगर नहीं पढ़े हैं, पीछे का वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं, उनसे हमको रिक्वेस्ट है कि वो जाकर पहले पीछे वाले टाइप देखें। आई बस समझ में? एक चीज और बता दें कि मैं आपको जो भी फार्मूला ट्रिक बता रहा हूँ वो सारा प्रूफ करके बता रहा हूँ। आपको ये ना लगे कि ये ट्रिक कहाँ से आया, अगर आप भूल भी जाइएगा तो खुद से ट्रिक बन जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आएंगे जिसमें टाइम लगेगा, एक दो मिनट लगेगा। एक, एक बार हम आपको बताए थे कि अगर सारे क्वेश्चन 10 सेकंड, 20 सेकंड, 25 सेकंड में बन जाता तो इतना टाइम मिलता ही नहीं। आपको कैलकुलेशन करके बताए थे। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो टाइम टेकिंग होते हैं, तो उस क्वेश्चन को देखा जाए तो पीटी में तो कम पूछने का चांस रहता है, जो मेंस होते हैं, जो एग्जामिनेशन का एसएससी वगैरह का, तो उसमें ये क्वेश्चन इस तरह के आ, पूरा मतलब कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उस क्वेश्चन में तो टाइम लगेगा भाई। तो उन बच्चों जो पेशेंस नहीं है, घबराते हैं कि ये काफ़ी बड़ा है, आप कहीं भी पढ़िएगा जो कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है, काफ़ी कैलकुलेशन कंप्लीटेड होगा, पूरा मतलब कि सिंप्लीफिकेशन होगा, तो वैसा आप कहीं भी पढ़े होंगे या पढ़िएगा तो ऐसे ही बताया जाएगा। तो आज हम कुछ ऐसे टाइप बताएंगे जिसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। आई बात समझ में? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज कुछ अलग तरह का क्वेश्चन पढ़ेंगे, यूज होगा सब पीछे वाला ही, पीछे वाला कंसेप्ट हम जरूर आपको हम यूज करके बताएंगे। चलिए एक क्वेश्चन लेके बताते हैं, ये टाइप आप नेक्स्ट डाल सकते हैं। आई बात समझ में? ये आपका कुछ एडवांस टाइप होगा। आई बात समझ में? चलिए एक क्वेश्चन लिखते हैं और बात को समझते हैं। जैसे हम यहां लिख दे, यदि x plus one by x बराबर थ्री, तो कहेगा कि x square plus one by x cube का वैल्यू निकाले। देख रहे हैं क्वेश्चन का पैटर्न। इसके पहले आपने जितने भी क्वेश्चन पढ़ा यहाँ पे पावर सेम रहता था, लेकिन अब डिफरेंट पावर का भी तो क्वेश्चन आ सकता है, आप समझ सकते हैं। जरूरी तो नहीं है कि सेम पावर देगा, तो डिफरेंट पावर कैसे बनाएंगे इस बात को आप समझेंगे। इसका बनाने का दो तीन तरीका है, लेकिन आपको हम अपने तरफ से कोशिश करेंगे कि सबसे सिंपल तरीका बताएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन को जब हम लोग बनाएंगे मेरे भाई, तो देखिए कैसे बनाएंगे। जब इस क्वेश्चन को बनाएंगे तो यहाँ x plus one by x by three है, ओके। कल एक टाइप बताए हुए थे पिछले क्लास में सेम पावर का, जैसे x plus one by x बराबर अगर p दिया हुआ है और आपसे पूछे कि x minus one by x का वैल्यू क्या होगा, तो इसका हम फॉर्मूला बताए थे कि फॉर्मूला कैसे निकाले थे, एक बार रिकैप कर देते हैं। अगर हम x minus one by x का होल स्क्वायर करें तो इसको लिख सकते हैं x plus one by x का Whole square minus four a b. इसको हम प्रूफ भी किए थे, फिर आपको हम समझा दे रहे हैं कि आपको आसानी हो समझने में। ये x से x cut जाएगा। अगर हम कहें कि यहाँ से x minus one by x का वैल्यू निकालिए तो स्क्वायर वाला क्या चढ़ जाएगा, रूट, और इसका वैल्यू क्या दिया हुआ है, p दिया हुआ है, तो यहाँ p square minus four. तो आपको ये हम फॉर्मूला पिछले लेक्चर में सिखा दिया था कि अगर सेम पावर निकल रहा है, जैसे देखिए माइनस निकल रहा है तो माइनस फोर करेंगे, और अगर यहाँ पे माइनस दिया रहे और यहाँ पे अगर प्लस पूछेगा, प्लस में, तो यहाँ पे प्लस में दे देते हैं। इस फॉर्मूला को भी यहाँ हम बगल में प्रूफ कर देते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है, समझिएगा ध्यान से, जैसे मान लीजिए यहाँ पे दे दिया question x minus one by x बराबर p, और कहेगा कि x plus one by x निकाले, क्या निकाले, x plus one by x निकाले, तो इसको आप स्क्वायर कर दीजिए। तो स्क्वायर कीजिएगा तो इसको क्या लिख सकते हैं, x minus one by x का whole square plus four a b. ऐसा फॉर्मूला आपको हम प्रूफ करके भी बताए हुए हैं, तीसरा लेक्चर या दूसरा लेक्चर में आप देखिएगा, इससे ही कटेगा। अगर हम कहें कि x plus one by x का वैल्यू निकालिए, ये स्क्वायर वाला रूट चढ़ जाएगा, इसका वैल्यू किसके बराबर है, p के बराबर प्लस फोर। तो यही ना फॉर्मूला यहाँ पे लिखे हैं नीचे, ये वाला फॉर्मूला और ये वाला फॉर्मूला आपको हम बताया है, पिछले लेक्चर में बता दिए हैं, फिर अभी आपको हम बता दिए। ओके, हम इस फॉर्मूला का यूज करेंगे। तो चलिए, आप लिखना चाहेंगे तो आप फिर से हम बोल रहे हैं, जो, जो बच्चे नए हैं अभी अभी इस चैनल पे आए हैं, तो आप क्या कीजिएगा, इसको लिख लीजिएगा एक अपने नोटबुक में। अब इसको हम मिटा रहे हैं, ओके। चलिए, तो हम यहाँ क्या करेंगे, x plus one by x बराबर थ्री है। ये क्वेश्चन में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन मुझे समझाना है तो टाइम लग रहा है। जब आप पूरी तरह से प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो इतना टाइम नहीं लगेगा। आप देखिएगा जब आपको बनाने आ जाएगा तो इतना टाइम लगेगा ही नहीं। तो अगर हम कहें कि यहाँ से x minus one by x निकालिए, तो जरा देखिए तो इसका फॉर्मूला क्या है, रूट अंडर पी स्क्वायर, तो ये p के जगह पर है और माइनस कितना, फोर, तो कितना हो जाएगा, तीन त्रिकी नौ माइनस चार, ये कितना हो जाएगा, रूट फाइव। अब जरा देखिए यहाँ पे x plus one by x का वैल्यू थ्री हो गया, ओके, और यहाँ पे x minus one by x का वैल्यू कितना आ गया, रूट फाइव। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि x square चाहिए और वन बाई एक्स क्यूब चाहिए, यानी एक्स क्यूब चाहिए। तो क्या करते हैं ना, x का वैल्यू निकाल लेते हैं। इसका हम एक और तरीका बताएंगे। अब जरा देखिए ये दोनों कट जाएगा जोड़ने पर, यहाँ पे अगर हम ऐड कर दे तो ये दोनों जुड़ जाएगा, कट जाएगा, प्लस माइनस, यहाँ एक्स एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स, इधर क्या बचेगा, थ्री प्लस रूट फाइव। अब अगर हम यहाँ से कहें कि x का वैल्यू निकालिए तो थ्री प्लस रूट फाइव और बाई कितना, टू हो जाएगा। चलिए हमने x का वैल्यू निकाल लिया, अब इसको हम मिटा देते हैं।
मिटा दिए। अब जरा देखिए, हमने तो x का वैल्यू निकाल लिया। अब यहाँ पे अगर x का वैल्यू स्क्वायर कर देंगे तो मेरा काम हो जाएगा, और फिर वन बाई एक्स का वैल्यू, तो अगर हम यहाँ से वन बाई एक्स करें तो ये उल्टा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, two by three plus root five. अब इसको हम परिमेयकरण कर सकते हैं, रेशनलाइजेशन, तो प्लस वाला किसमें हो जाएगा, माइनस में हो गया, माइनस में। अब यहाँ पे क्या बचेगा, two into three minus root five. और जब भी परिमेयकरण होता है तो नीचे ए प्लस बी और a minus b, a plus b और ए माइनस बी का जो फॉर्मूला होता है वो a square minus b square. तो नीचे क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या बच गया, two three minus root five और नीचे तीन थ्री की नौ और स्क्वायर रूट को खत्म करेगा पाँच, तो क्या आ जाएगा, two into three minus root five by four. ये कितना अर्थ कट जाएगा, दो दूना चार, तो आपका रिजल्ट कितना आया, three minus root five by two आ गया। आई बस समझ में। अब देखिए, अब क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करते हैं। ओके, अब जरा देखिए क्वेश्चन में किसका वैल्यू निकलना है, एक्स स्क्वायर अब प्लस कितना, वन बाई एक्स क्यूब। अब क्या कीजिए, यहाँ पे एक्स का वैल्यू रख दीजिए, क्या है, three plus root five by two इसका होल स्क्वायर, और वन बाई एक्स का वैल्यू क्या है, three minus root five by two इसका होल क्यूब, क्योंकि पावर तीन है। अब ये स्क्वायर दोनों पे हो जाएगा, तो ये टूटेगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये स्क्वायर इस पर भी है और इस पर भी है, इसका स्क्वायर करेंगे होगा ना थ्री प्लस रूट फाइव का कौन चीज स्क्वायर, तो तोड़िए ए स्क्वायर, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, इतना तो आप लोग समझ रहे होंगे। चलिए तो इसको हम समझाते हैं। अब देखिए, तो इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर डायरेक्ट मारेंगे, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर यहाँ स्क्वायर है तो ए स्क्वायर कीजिएगा तो नौ होगा, तीन का स्क्वायर नौ, फिर आप रूट फाइव का स्क्वायर कीजिएगा तो फाइव ही ना होगा, ये बात समझ रहे हैं। यहाँ पे तीन का स्क्वायर नौ हो गया और इसका स्क्वायर कीजिएगा कितना होगा फाइव, टू ए बी कीजिएगा तो टू ए बी, तो तीन दूना छः रूट फाइव हो जाएगा, तो छः रूट फाइव, और नीचे कितना है मेरे भाई चार है। फिर देखिए प्लस ये टूटेगा ए प्लस बी का होल क्यूब। अब देखिए ये टूटेगा आपका ए प्लस बी का होल क्यूब, तो फॉर्मूला क्या होता है, देखिए हम यहाँ पे लिख देते हैं ए प्लस बी का ए माइनस है ए माइनस बी का होल क्यूब, फॉर्मूला क्या होता है, A cube minus B cube minus three A square B plus क्या थ्री ए बी स्क्वायर होता है, होता है कि नहीं होता है। तो ए क्यू करेंगे तो ट्वेंटी सेवन होगा, बी क्यू करेंगे तो रूट फाइव का होल क्यू कीजिएगा तो रूट फाइव तीन बार होगा मेरे भाई, तो रूट फाइव रूट फाइव क्या हो जाएगा फाइव, देखिए यहाँ पे माइनस बी क्यू और बगल में रूट फाइव, ओके। फिर, फिर उसके बाद हम लोग देख रहे हैं three minus three A square, A square मतलब क्या नाइन और इंटू बी, तो कितना हो जाएगा माइनस सत्ताईस रूट फाइव होगा कि नहीं होगा। देखिए minus three A square B तो कितना होगा माइनस सत्ताईस रूट फाइव। आगे देखिए फिर है थ्री ए बी स्क्वायर, तो थ्री ए के जगह पर है थ्री और बी स्क्वायर यानी रूट फाइव का स्क्वायर, तो तीन थ्री की नौ, स्क्वायर रूट को खत्म करेगा फाइव, तो नौ पचे कितना हो जाएगा पैंतालीस, और बटा में कितना हो जाएगा टू का क्यूब कीजिएगा एट आएगा। हमने सारे वैल्यू को रख दिया। अब जरा देखिए, अब इसका एलसीएम लीजिए या आप एक स्टेप और बढ़ा दीजिए, नौ पाँच कितना हो जाएगा चौदह प्लस सिक्स रूट फाइव बटा में फोर, अब प्लस यहाँ देखिए सत्ताईस और पैंतालीस कितना हो जाएगा सात पाँच बारह दो बहत्तर, बहत्तर हो जाएगा, और सत्ताईस और पाँच कितना हो जाएगा उनतीस रूट फाइव, अब बटा में कितना हो जाएगा आठ। इसका एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लीजिएगा ये आठ, चार दूना आठ, दो से गुना इसमें भी और इसमें भी, तो ये हो जाएगा चौदह दूना अट्ठाईस और छः दूना बारह रूट फाइव, ये आठ से आठ कटेगा बहत्तर माइनस उनतीस रूट फाइव। समझ में आ रही बात। अब जरा देखिए इसमें देख लीजिए थोड़ा सा में अट्ठाईस और बहत्तर कितना हो जाएगा अस्सी सौ हो जाएगा, और उनतीस रूट फाइव में से बारह रूट फाइव जाएगा कितना बचेगा माइनस सत्रह रूट फाइव, माइनस सत्रह रूट फाइव, और बटा में कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा। समझ में आ रही बात, क्लियर है। एक चीज और, ये सत्ताईस रूट फाइव और पांच रूट फाइव बत्तीस रूट फाइव होगा, my mistake. चलिए यहाँ पे हम कर देते हैं, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका बत्तीस हो जाएगा, बत्तीस रूट फाइव। तो यहाँ पे क्या उतरेगा आपका, यहाँ पे उतरेगा बत्तीस, तो बत्तीस में से बारह जाएगा तो यहाँ पे क्या उतर जाएगा बीस, बत्तीस में से बारह जाएगा क्या बच जाएगा यहाँ पे बीस रूट फाइव। अब इसमें से अगर यहाँ फाइव लिखे हैं, इसमें से आप चाहिएगा तो चार कॉमन ले सकते हैं, चार कॉमन लीजिएगा, यहाँ क्या बचेगा पच्चीस, यहाँ क्या बचेगा पच्चीस, और यहाँ क्या बचेगा चार पच्चीस बीस, पांच रूट फाइव, और नीचे आपका जो वैल्यू है आठ, यहाँ से चार कॉमन लीजिएगा, चार दूना आठ, ये आपका फाइनल आंसर हुआ। आपको लगता होगा कि इतना बड़ा जो क्वेश्चन है बनाएंगे तो काफी टाइम किल होगा, आपको समझाने में इतना टाइम लगा। मैंने क्या किया, सबसे पहले x plus one by x same power से x minus one by x निकाला और वहां से x का वैल्यू निकाले, और x का वैल्यू निकालने के बाद एक बार हमने वन बाई एक्स तो निकाल दिए, x square किए और फिर क्या कर दिया, वन बाई एक्स का जो वैल्यू है स्क्वायर वाले क्यूब करके हमने क्या कर दिया, वैल्यू निकाल लिया। मेरी बात समझ में आया, क्लियर है? अब इसी क्वेश्चन को हम एक और तरीका से बताने का कोशिश करेंगे, वो भी थोड़ा बड़ा होगा लेकिन हो सके कैलकुलेशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये सब क्वेश्चन आपको देखने में बड़ा लगेगा लेकिन जब आप बनाइएगा तो इजी होगा। और ये सब क्वेश्चन मेंस में ही पूछे जाते हैं और आपको नॉलेज में भी इन्हांस होगा, आपका बढ़ेगा। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। इसी क्वेश्चन को हम दूसरे तरीका से बताते हैं। क्वेश्चन क्या है भाई, x plus one by x बराबर थ्री, तो क्वेश्चन पूछेगा x square plus one by x cube का क्या निकाले, वैल्यू निकाले। तो चलिए देखिए, आप देख सकते हैं कि इसमें स्क्वायर का यूज है ना, तो आप क्या कीजिए, स्क्वायर निकाल लीजिए, x square plus one by x square. तो इसका फॉर्मूला तो आपको पता ही है क्या होता है, थ्री का स्क्वायर माइनस टू शुरू में ही बताए थे, तो वैल्यू कितना आ जाएगा, तीन तिहाई नौ में से दो गया सात। अब चूंकि प्लस में निकाल दिए तो इसको माइनस में भी निकाल लीजिए, सेम पावर, सेम पावर आता है तो क्या करते हैं, इसका स्क्वायर माइनस फोर, ये भी बताया है, तो कितना आ जाएगा, रूट अंडर पैंतालीस। पैंतालीस को आप क्या लिख सकते हैं, नौ पचे पैंतालीस, और नौ को क्या लिख सकते हैं, थ्री रूट फाइव। अब ये मान लीजिए इक्वेशन फर्स्ट है और ये इक्वेशन क्या है, सेकंड। जब इन दोनों को आप जोड़िएगा तो ये दोनों कट जाएगा मेरे भाई, नहीं कटेगा तो रिजल्ट किसका आ जाएगा, x square x square two x square. और इधर जोड़िएगा तो seven plus three root five, और यहाँ से एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकालिएगा तो seven plus three root five बटा टू। देखिए तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे निकाल लिए। अब उसी तरह से इसके मदद से आप क्या कीजिए, x cube plus one by x cube का वैल्यू निकालिए। तो याद कीजिए x cube plus one by x cube का वैल्यू निकालते हैं तो इसका क्यूब करके माइनस, इसका क्यूब करके माइनस थ्री इंटू थ्री। पिछला वीडियो जो भी बच्चे देखे होंगे उनको ये समझ में आ रहा होगा। ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस माइनस तीन थ्री की नौ, कितना हो गया अट्ठारह। जब प्लस में निकाले हैं तो इसका माइनस में भी वैल्यू निकाल लीजिए, सेम पावर, तो सेम पावर आता है तो कैसे निकलता है, रूट अंडर इसका स्क्वायर ठीक है, इसका स्क्वायर माइनस फोर, ये कितना हो जाएगा? तीन सौ चौबीस माइनस फोर, ये कितना हो जाएगा? तीन सौ बीस, और तीन सौ बीस को हम लोग लिखते हैं चौंसठ गुना फाइव यानी आठ रूट फाइव। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे value one by x cube का चाहिए, तो जरा देखिए x cube plus one by x cube का वैल्यू यहाँ पे समझिए, x cube plus one by x cube का वैल्यू अट्ठारह है और यहाँ पे है x cube minus one by x cube का वैल्यू आठ रूट फाइव है। अगर हम यहाँ पे घटा देंगे तो साइन बदल जाएगा, ये माइनस होगा, ये प्लस होगा, ये माइनस होगा और ये दोनों कट जाएगा, one by x cube one by x cube, ठीक है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, यहाँ पे इसी बात को इसको हम ऊपर कर देते हैं। चलिए तो यहाँ पे देखिए तो ये कट गया, तो one by x cube one by x cube two by x cube हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा अट्ठारह माइनस एट रूट फाइव। अब हम कहें कि यहाँ से वन बाई एक्स क्यू निकालिए, ये डिवाइड में आ जाएगा अट्ठारह माइनस आठ root five by two, okay. अब क्वेश्चन में क्या कर रहा है, दोनों को जोड़ दीजिए, तो according to question x square का वैल्यू क्या निकाले हैं, seven plus three root five by two, और वन बाई एक्स क्यू का वैल्यू क्या निकाला है, अट्ठारह minus eight root five by two. इसका एलसीएम ले लो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, टू आएगा, टू आ गया, तो टू से यहाँ पे क्या उतरेगा, seven plus three root five है, और फिर यहाँ से क्या उतरेगा, अट्ठारह माइनस आठ रूट फाइव, आठ रूट फाइव, अट्ठारह सात कितना होगा, पच्चीस, और आठ में से तीन गया पांच रूट पांच बाई टू। जो आंसर आया ओके वही आंसर आपका पीछे भी आया, पच्चीस माइनस पांच रूट पांच बटा टू, पच्चीस माइनस पांच रूट पांच बटा टू। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन बनाने के लिए आपका पीछे का सारा कंसेप्ट यूज हो रहा है। अगर आप पीछे वाला कंसेप्ट नहीं ध्यान में रखे हैं क्वेश्चन आपसे नहीं बनेगा। सिर्फ आपको समझाने में इतना टाइम लगा है, जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगा तो आपको इतना टाइम नहीं लगेगा। आपका क्वेश्चन हाँ दो मिनट डेढ़ मिनट तो लगेगा ही, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी आपका सिंप्लीफिकेशन वाला है। उम्मीद है कि इस तरह का भी क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप आसानी से डील कर सकते हैं, छोड़कर आप क्वेश्चन नहीं आइएगा। चलिए इसी पर एक और क्वेश्चन बताते हैं जिससे आपका और भी जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाए। जैसे हम यहाँ पे दे दे, ध्यान से सुनिएगा, ऐसा ही क्वेश्चन है, जैसे यहाँ पे दे दे यदि X plus one by x बराबर कितना, फोर। ठीक है, तो क्वेश्चन में पूछेगा कि x cube plus one by x square का वैल्यू क्या होगा। चलिए बनाते हैं। जब इसको हम सॉल्व करेंगे मेरे भाई, तो सबसे पहले हम इसको जो अभी सेकंड मेथड बताया है उसी से पहले बना लेते हैं। इसमें एक्स क्यू का भी यूज है और स्क्वायर का भी यूज है। तो यहाँ पे सबसे पहले एक्स क्यू निकाल लीजिए। तो एक्स क्यू कैसे निकलता है, जो भी वैल्यू दिया है उसका क्यूब करके उसमें तीन गुना घटा दीजिए, यही ना फॉर्मूला होता है। तो चार चौका सोलह चौका चौसठ माइनस चार तिया बारह, चौसठ में से बारह जाएगा कितना बचेगा, बावन बचेगा। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा, क्लियर है। अब जरा देखिएगा यहाँ पे इसको बनाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, प्लस में निकाल दिए तो इसको लगले माइनस में भी निकाल लीजिए, सेम पावर। जब सेम पावर निकालते हैं तो कैसे निकलता है, जो भी वैल्यू दिया है उसका स्क्वायर करके माइनस चार करते हैं। आपको पिछले लेक्चर में बताए हुए हैं। इसको जब आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो 2704 होगा और माइनस चार घटाइएगा तो क्या बचेगा, 2700 बचेगा कि नहीं बचेगा, बचेगा। अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, 900 गुना तीन, 900 का वर्गमूल होता है 30, बट तीन का नहीं होता है, तो रूट कितना हो गया आपका 30 हो गया। समझ में आ रही बात, 30 रूट थ्री हो गया, क्लियर। अब जरा देखिए ये आपका इक्वेशन क्या है, फर्स्ट है, और ये इक्वेशन क्या है, सेकंड है। अगर इन दोनों को आप जोड़िएगा, इन दोनों को अगर आप जोड़िएगा तो ये दोनों कट जाएगा, कटेगा कि नहीं कटेगा, तो यहाँ एक्स क्यू एक्स क्यू क्या होगा, टू एक्स क्यू होगा, और इधर में इसको और इसको जोड़ दीजिए, बावन प्लस तीस रूट तीन। अब यहाँ से एक्स क्यू का वैल्यू निकालिए, ये डिवाइड में आ जाएगा, इसमें से टू कॉमन भी हो सकता है, यहाँ छब्बीस बचेगा और यहाँ पे पंद्रह बचेगा, और नीचे क्या है टू, ये देखिए टू से टू कट जाएगा, तो एक्स क्यू का वैल्यू क्या आ गया, twenty six plus fifteen root three. हमने एक्स क्यू का वैल्यू निकाल लिया, आई बात समझ में। अब देखिए अब मुझे स्क्वायर में जाना है, तो यहाँ पे अगर हम कहें कि x square plus one by x square का वैल्यू निकालिए, तो कैसे निकालते हैं, इसका स्क्वायर करके दो माइनस करते हैं, ये बताया हुआ है। इसका स्क्वायर करके क्या करते हैं, दो माइनस करते हैं। जब इसका स्क्वायर करके दो माइनस कीजिएगा तो कितना होगा, चार चौका सोलह, सोलह में से दो जाएगा कितना बचेगा, चौदह। जब प्लस में निकाल लिए तो यहाँ माइनस में भी निकालना पड़ेगा, सेम पावर। तो सेम पावर कैसे निकलता है, जो वैल्यू आया है उसका स्क्वायर करके चार घटा दीजिए, तो क्या होगा, एक सौ छियानवे माइनस चार, ये आ जाएगा एक सौ बानवे। कितना आ जाएगा आपका, एक सौ बानवे आ जाएगा। एक सौ बानवे का अगर आप फैक्टराइज करते हैं तो क्या होगा, चौसठ गुना तीन, और चौंसठ का वैल्यू होता है आठ रूट तीन। अब हम देख रहे हैं कि वन बाई एक्स स्क्वायर चाहिए, यानी इसको रहना पड़ेगा तो कट, कटना पड़ेगा। ये मान लीजिए आप तीन मान लेते हैं समझने के लिए और ये चार, अगर आप घटाते हैं तो ये दोनों कट जाएगा, घटाइएगा तो घटाइएगा तो ये माइनस वाला क्या हो जाएगा प्लस, और ये प्लस वाला क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? चलिए, तो जब हम तीन और चार से one by x square one by x square जोड़ेंगे तो टू बाई एक्स स्क्वायर होगा। टू बाई क्या होगा एक्स स्क्वायर। इन दोनों को घटा रहे हैं मेरे भाई, ध्यान से समझिएगा, इन दोनों को क्या कर रहे हैं घटा रहे हैं। तो two by x cube, two by x square sorry, और यहाँ हो जाएगा चौदह माइनस एट रूट थ्री। अब यहाँ से आप वन बाई एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकालिए, भाग में आएगा, गुना है ना ऊपर, ऊपर है ना तो नीचे आएगा, इसमें से टू कॉमन ले लो, seven minus four root three, अब बाई कितना टू, फिर ये टू टू कट जाएगा तो क्या आएगा वन बाई एक्स स्क्वायर बराबर seven minus four root three. अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में ये कह रहा है कि आपका value x cube plus one by x square का वैल्यू क्या होगा। तो एक्स क्यूब का वैल्यू क्या निकालना है जरा देखिए, 26 प्लस कितना फिफ्टीन रूट थ्री, और वन बाई एक्स स्क्वायर का value seven minus four root three, छब्बीस और सात कितना हो जाएगा तैतीस, अब पंद्रह में से चार जाएगा ग्यारह रूट थ्री, आपका ये आंसर हुआ। अगर आप चाहते हैं तो ग्यारह कॉमन ले लीजिए, ग्यारह तिया तैतीस और रूट थ्री, ये आपका फाइनल आंसर हुआ। तो उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको आ जाए डिफरेंट डिफरेंट पावर तो भी आप बना सकते हैं। एक और तरीका से इसको बताते हैं, जो पहला मेथड था इससे क्या होगा, आप दो को क्वेश्चन देखिएगा, आपका पूरी तरह से माइंड क्लीन हो जाएगा। चलिए, तो क्वेश्चन क्या था, x plus one by x. फिर से इस क्वेश्चन को हम बता रहे हैं। मान लीजिए क्वेश्चन क्या था, यदि x plus one by x बराबर कितना फोर, तो क्वेश्चन क्या पूछा था, x cube plus one by x square, x cube plus one by x square का वैल्यू पूछा था। चलिए यहां से अब हम निकलना स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन में क्या दिया है, x plus one by x बराबर फोर, यहां से सेम पावर निकाल लीजिए। यहाँ पे कैसे निकलेगा, इसका क्या कर देंगे, आपको अभी बताया है, इसका स्क्वायर करके माइनस फोर कर देंगे। सेम पावर ऐसे ही निकलता है, जो नंबर दिया है उसका स्क्वायर करके क्या माइनस कर दीजिए फोर, ये हो जाएगा चर्चो का सोलह माइनस चार, ये हो जाएगा बारह, और बारह का वैल्यू कितना होगा चार गुना तीन, और चार गुना तीन को हम क्या लिख सकते हैं टू रूट थ्री। हमने x का वैल्यू निकाल लिया। आई बस समझ में क्लियर है। अब जरा देखिए यहाँ से x का वैल्यू निकाल लिए, या फिर वन बाई एक्स का भी यूज है। तो अगर हम कहें कि यहाँ से वन बाई एक्स निकालो तो ये one by two root three हो जाएगा। अब इसका रेशनलाइज कर दो रूट थ्री से, ये हो जाएगा रूट थ्री, और root three root three three होता है, तीन दुना कितना हो जाएगा छह हो जाएगा। आई बात समझ में। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन किसका वैल्यू निकालना है, एक्स क्यूब। तो एक्स का वैल्यू कितना निकाले हैं यहाँ पे देखिए, एक चीज और, माई मिस्टेक सॉरी, हम यहाँ से तो एक्स का वैल्यू निकाले ही नहीं है अभी। अब चलिए देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर इन दोनों को, ये आपका इक्वेशन कितना है फर्स्ट और ये आपका क्या हो गया सेकंड, इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो क्या आएगा मेरे भाई, ये दोनों कट जाएगा, तो एक्स एक्स क्या आ जाएगा टू एक्स, इधर जोड़ रहा है फोर में टू रूट थ्री। अगर हम यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालें और इसमें से दो कॉमन ले लें तो दो दूना चार और ये टू कॉमन हुआ रूट थ्री, अब बाई इधर टू आ जाएगा, ये टू टू कट जाएगा, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा two plus root three. X का वैल्यू निकाल लिए। अब अब वैल्यू किसका निकालेंगे, वन बाई एक्स का। तो जब हम यहाँ से वन बाई एक्स निकालेंगे तो ये वन के नीचे एक्स का वैल्यू रखिए टू प्लस रूट थ्री। अब चलिए इसका रेशनलाइज कीजिएगा या यहाँ पे आप डायरेक्ट मार सकते हैं। जब ऐसा कभी भी क्वेश्चन आए और दोनों के बीच का अंतर एक हो, अब अंतर एक कहने का मतलब क्या, इसका स्क्वायर करो और रूट थ्री का स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर करो और रूट थ्री का स्क्वायर करो, ये दो दूना चार, स्क्वायर रूट को खत्म करेगा थ्री, कितना का अंतर है एक। जब ऐसा क्वेश्चन दिया रहे और एक का अंतर रहे तो प्लस वाला जो रिजल्ट है ना वो माइनस में आ जाता है। देखिए कैसे हम चेक करके भी बता देते हैं। ये रेशनलाइज कीजिएगा परिमेयकरण तो माइनस में लिखाएगा टू माइनस रूट थ्री, ये एक से गुना करेंगे टू माइनस रूट थ्री, और जब भी परिमेयकरण होता है तो फॉर्मूला क्या लगता है A square minus B square. आई बात समझ में? यहाँ क्या उतरेगा टू माइनस रूट थ्री, दो का स्क्वायर चार माइनस तीन, चार में से तीन गया एक, एक तो लिखाता नहीं है। चलिए तो वन बाई एक्स का भी वैल्यू मैंने निकाल लिया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वैल्यू किसका निकालना है, x cube plus one by x square. X का वैल्यू आपने निकाल लिया है टू प्लस रूट थ्री इसका क्यूब, और वन बाई एक्स का अभी जस्ट वैल्यू निकाले हैं टू माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर है ना, इसको ए प्लस बी का whole cube formula A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. अब देखिए आपको हम इतना डिटेल से बता रहे हैं, जब आप बनाइएगा एग्जामिनेशन में तो क्या इतना डिटेल से बनाना है, शॉर्टकट में काम करना है। और इसको ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B. अब यहाँ देखिए टू का क्यूब एट, यहाँ सॉरी क्यूब होगा बाबू मेरे, यहाँ क्यूब कर लेना।
यहाँ पे क्या कर लोगे, क्यूब कर लोगे, और रूट थ्री का क्यूब करोगे तो रूट थ्री कितना बार हो जाएगा, तीन बार। तो रूट थ्री रूट थ्री क्या होता है, थ्री, तो यहाँ थ्री रूट थ्री हो जाएगा। ये दो दूना चार, चार तिया बारह रूट थ्री, तीन दूना छः, स्क्वायर रूट को खत्म करेगा तीन, छः तिया अट्ठारह, ये दो दूना कितना हो जाएगा चार, स्क्वायर रूट को खत्म करेगा तीन, और ये दो दूना चार रूट थ्री। ओके, अब यहाँ देखिए आठ अब अठारह, अठारह आठ कितना हो जाएगा आपका, अठारह आठ छब्बीस, छब्बीस चार तीस और तीन तैतीस। और यहाँ देखिए बारह रूट थ्री, तीन रूट थ्री, पंद्रह रूट थ्री, पंद्रह में से चार जाएगा ग्यारह रूट थ्री, वही आंसर आ गया। फिर इसमें से ग्यारह कॉमन ले लीजिएगा, तीन प्लस रूट थ्री, जो आपका यहाँ पे आंसर आया वही आंसर आपका यहाँ पर है। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह का भी क्वेश्चन आएगा तो घबराने वाली बात नहीं है। बस हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि अगर आज पांचवा लेक्चर देख रहे हैं तो पीछे वाला लेक्चर जरूर देखेंगे, और हम गारंटी ले रहे हैं कि आपको हम जितना अलजेब्रा में बता रहे हैं, अगर सारे लेक्चर को आप ज्वाइन कर रहे हैं और जाके घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपका अलजेब्रा एकदम बेटर नहीं, एकदम जो होता नहीं है मक्खन की तरह आपका अलजेब्रा हो जाएगा, बीजगणित हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन मक्खन की तरह आप क्वेश्चन को बनाइएगा, एकदम स्मूथली बनाइएगा। आई बस समझ में? तो ये एक टाइप बाकी था जो थोड़ा बड़ा टाइप होता है और एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट ये मेंस में पूछे जाते हैं। ये आपका क्वेश्चन डिलेड वगैरह में नहीं पूछे जाएंगे। ज्यादा डिलेड में पूछा जाएगा तो पावर सेम वाला पूछा जाएगा, जैसे x square plus one by x square, उसमें भी बड़का पावर नहीं पूछेगा, छोटा छोटा पावर पूछेगा। आई बस समझ में? क्लियर है? अब हम लोग डालते हैं कुछ और बात, कुछ और हेडिंग डालते हैं कि उसको हम कैसे बनाएंगे। अब हम लोग यहाँ से नया टाइप चलेंगे। हमने आपको दो क्वेश्चन बताया डिफरेंट डिफरेंट पावर का, और उसका मैंने दो दो मेथड बताया। दोनों मेथड में से आप कोई भी एक मेथड को चूज कर सकते हैं और क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर कर अपना जो स्पीड है वो बना सकते हैं। इसका कोई उपाय नहीं है शॉर्टकट का। आप कहीं भी पढ़िएगा तो इस तरह का क्वेश्चन का कोई शॉर्टकट का उपाय नहीं है। शॉर्टकट का एक ही उपाय है, आपका प्रैक्टिस। जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना जल्दी आपसे क्वेश्चन बनेगा और एक्यूरेट बनेगा। आपको हम फिर से बता रहे हैं, कुछ ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जो 10 सेकंड, 15 सेकंड, 1 मिनट में भी नहीं बनेगा, और कुछ ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं कि जो बिल्कुल नहीं बनेगा, उसके लिए गाइडलाइन चाहिए। तो जो आपको हमने ये क्वेश्चन बताया, इस जब तक आप इसको पढ़िएगा नहीं, बनाइएगा नहीं, सोचिएगा कि हमसे बन जाए, बिल्कुल नहीं बनेगा। और मैं कह रहा हूं कि मैक्सिमम स्टूडेंट इस तरह के क्वेश्चन नहीं पढ़े होंगे। आई बस समझ में? चलिए कुछ और क्वेश्चन का बात करते हैं। जैसे नया टाइप का बात करते हैं, जैसे मान लीजिए यहां पे आ जाए एक्स फाइव और plus one by x five, इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो कैसे बनाइएगा? पावर दो में बना लेते हैं, पावर तीन में बना लेते हैं, छह में बना लेते हैं, पांच में कैसे बनेगा, सात में कैसे बनेगा, ग्यारह में कैसे बनेगा, इस तरह का क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो देखिए पावर फाइव है ना, पावर फाइव को आपको इस तरीका से तोड़ना है कि दोनों का बीच का अंतर एक का हो। तो पांच को दो पार्ट में तोड़िएगा तो दो और तीन लिखिएगा, क्योंकि दो और तीन पांच होता है और दोनों को घटाइएगा तो कितना का अंतर होगा, एक का अंतर होगा। तो जब इसको हम कहें कि इसको पहले फैक्टराइजेशन कर रहे हैं कि इसको फैक्टर करना है, फैक्टर करना सीख जाइएगा। क्वेश्चन इस तरह का, जैसे क्वेश्चन आपको दे देगा x plus one by x बराबर थ्री और कहेगा कि x five plus one by x five का वैल्यू निकालो। अभी तक आपको हमने जितना भी पैटर्न बताया वो फिक्स पैटर्न था। पावर दो है तो पावर दो के मदद से पावर चार निकाल सकते हैं, चार है तो चार के मदद से आठ निकाल सकते हैं, आठ है तो सोलह निकाल सकते हैं, ये सब टाइप बताए हुए हैं। तीन है तो छह निकाल सकते हैं, छह है तो बारह निकाल सकते हैं, बारह है तो चौबीस निकाल सकते हैं। बट पांच वाला कहाँ गया, सात वाला कहाँ गया, ग्यारह वाला कहाँ गया, इस तरह का भी तो क्वेश्चन हो सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल हो सकते हैं। तो इस तरह का क्वेश्चन बनाने के लिए अब हम आपको टाइप बता रहे हैं। अब बताइए, इस तरह का क्वेश्चन आपको जब भी मिलेगा, इस तरह का जो टाइप फाउंडेशन बैच में ही मिलेगा। तो बच्चे लोग, आपसे रिक्वेस्ट है, एक भाई के नाते आपसे बोल रहे हैं, पेशेंस रखिए और सारे पैटर्न को पढ़िए, आपको पता चलेगा कि मैथ कितना इजी है। लेकिन क्लास हर दिन ज्वाइन करना होगा, नोटबुक में लिखना होगा, उसको बार बार देखना होगा, प्रैक्टिस करना होगा। आई बात समझ में? चलिए मान लीजिए इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम तो ये देखेंगे कि इसका फैक्टराइजेशन कैसे होगा। तो आपको हम सिखा रहे हैं फैक्टराइजेशन, तो इसको फैक्टराइजेशन कैसे कीजिएगा, तो पांच को ऐसे दो पार्ट में तोड़िए कि उसके बीच का अंतर क्या हो, एक हो। तो आप कहिएगा सर एक स्क्वायर में होगा, एक तीन में होगा, तीन आ दो पांच, घटाएंगे तो एक हो जाएगा, घटाएंगे तो एक होगा ना। ओके, समझ रहे हैं मेरी बात को? तो यहाँ पे आप ऐसे इसको लिख दीजिए, x square plus one by x square into x cube plus one by x cube. Okay, चूंकि बीच का अंतर एक है तो इसमें से x plus one by x को घटा दीजिए। आप कहिएगा सर आपका बात हम कैसे मान लें, आप इसको इंटू कीजिए, इतना आ जाएगा। चलिए इंटू करते हैं। जब इसको बीच में इंटू है, इन दोनों में एक बार एक्स स्क्वायर से पूरा डिटेल में बता रहे हैं, एक्स स्क्वायर से इंटू कर दो और एक बार किससे कर दो, वन बाई एक्स स्क्वायर से इंटू कर दो और minus x plus one by x into कीजिए। तो यहाँ एक्स टू और एक्स थ्री एक्स फाइव हो जाएगा। जब इसमें इंटू करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर से एक्स क्यू है, जब आप एक्स स्क्वायर से वन बाई एक्स क्यू को काटिएगा तो ये दूगो से दूगो कट जाएगा, तो क्या बचेगा यहाँ पे, वन बाई एक्स बचेगा।
यहाँ जब वन बाई एक्स स्क्वायर से आप एक्स क्यू काटिएगा, ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ पे और पहले यहाँ एक्स बचेगा ना इंटू करेंगे तो, और यहाँ इंटू कीजिएगा एक एकम एक, एक्स पर पावर फाइव, आगे माइनस है तो दोनों माइनस हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा? होगा। चलिए अब आगे देखिए, अब यहाँ देखने के बाद हम देख रहे हैं कि ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये प्लस में है और ये माइनस में है। जो बचा आप देख सकते हैं वो आपका जो रिजल्ट था उसके बराबर आ गया। तो अगर हम x five plus one by x five का बात करें तो हम इस तरह से बात को लिख सकते हैं। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आया होगा। कैसे तोड़े, एक का अंतर। क्लियर है, पूरी तरह से समझ में आ गया। अब इसी तरह से एक और बात लिख दे, ये तो मान लीजिए पहला हो गया। अगर हम दूसरा का बात करें, जैसे मान लीजिए x seven plus one by x seven है, इसको आप करना चाहते हैं तो कैसे, तो सात को ऐसे दो पार्ट में तोड़िए जिसके बीच का अंतर क्या हो, एक हो। तो तीन और चार, तीन और चार सात होता है और घटाएंगे तो एक होगा। तो जब इसको हम तोड़ेंगे तो क्या तोड़ेंगे, x cube plus one by x cube into x four plus one by x four, और चूंकि एक का अंतर है तो एक वाला घटा दीजिए। समझ में आया कि नहीं आया? अब देखिए इसको फिर हम इसको भी चेक कर देते हैं, इन दोनों में एक बार एक्स क्यू से मल्टीप्लीकेशन और फिर इससे मल्टीप्लीकेशन। ओके, अब यहां देखिए ये चार आ तीन कितना हो जाएगा, सात। फिर इसको काटिएगा तो नीचे ज्यादा है तो नीचे वन बाई एक्स बचेगा, इसमें इंटू कीजिएगा ऊपर ज्यादा है तो ऊपर में एक्स बचेगा, एक एकम एक, और यहाँ पे हो जाएगा एक्स पर पावर सेवन। ये कैसे हुआ यहाँ पे समझ लीजिए, एक्स क्यू से मल्टीप्लाई कीजिएगा वन बाई एक्स पर पावर फोर से, तीन गो से तीन गो कटेगा, एक गो बच जाएगा। फिर आप क्या कीजिए, फिर क्या कीजिए, एक्स क्यू से वन बाई एक्स क्यू से इंटू कीजिए एक्स पर पावर फोर से, ये तीन गो से तीन गो कटेगा, क्या बचेगा, एक्स बचेगा। क्लियर है? और आप फिर इसमें मल्टीप्लाई कीजिएगा एक एकम एक, एक्स फोर और एक्स थ्री, एक्स सेवन, आगे माइनस है तो दोनों कौन चीज में हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं ये प्लस, ये माइनस, ये माइनस, ये प्लस, तो क्या बच गया आपका रिजल्ट, एक्स सेवन और प्लस वन बाई एक्स सेवन। आप देख सकते हैं आपका ये रिजल्ट मिल गया। तो बताइए इस तरह का क्वेश्चन भी अगर आएगा, अब बनेगा कैसे क्वेश्चन हम बताएंगे, फैक्टराइजेशन करने आया कि नहीं आया। अगर आया तो आप जरूर कमेंट करेंगे कि आपको समझ में क्लास आ रहा है कि नहीं। धीरे धीरे आप देखिएगा इतना बड़ा बड़ा क्वेश्चन आप बनाने लगिएगा बीजगणित में कि छोटा वाला क्वेश्चन आप कहिएगा अरे ये क्वेश्चन क्या है, एकदम इजी पूछा गया है।
समझ में आ रही बात? तो घबराना नहीं है, आप देखिएगा धीरे धीरे सारे क्वेश्चन का हम पैटर्न बताएंगे आपको, हर एक टाइप, बड़ा से बड़ा एग्जाम दीजिएगा वहां भी आपको दिक्कत नहीं होने देंगे। लेकिन आपसे एक ही सपोर्ट मांगते हैं, आप रेगुलर क्लास कीजिए, ज्वाइन कीजिए टाइम पे हर दिन नौ बजे, और प्रैक्टिस कीजिए जो भी हम कर रहे हैं। तो इस तरह का अब बात कहिएगा सर प्लस में तो बता दिए, जरा माइनस में बताइए। माइनस वाला मेरे भाई बताएंगे, घबराना नहीं है। पहले इस पे एक क्वेश्चन बनाते हैं कि इस पे क्वेश्चन आता कैसे है। ये आपको तरीका समझ में आया, एकदम न्यू टाइप है। उम्मीद है और हमको ये पूरी तरह से उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिला भी होगा तो छोड़े होंगे या नहीं ही मिला होगा। तो सो प्लीज आप लोग देख सकते हैं कि आपके चैनल पे जो भी तरीका बताया जा रहा है एकदम परफेक्ट परफेक्ट इंपॉर्टेंट टाइप बताया जा रहा है और पूरा डिटेल में। क्यों इतना फॉर्मूला होता है प्रूफ कर रहे हैं, क्यों ऐसा लिखते हैं, हमने आपको प्रूफ कर दिया। अब इस पे हम एक क्वेश्चन लिखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन दिया हुआ है x plus one by x बराबर थ्री दिया है, यदि x plus one by x बराबर क्या दिया है थ्री, और आपसे पूछ दे कि x five plus one by x five का वैल्यू क्या होगा और एक्स सेवन और वन बाई एक्स सेवन का वैल्यू क्या होगा। इस तरह का आपका क्वेश्चन हमने आपको दे दिया और आपको यहाँ पे बनाना है। तो जरा देखिए इसको कैसे बनाइएगा, ध्यान से समझिएगा। अभी मैंने बताया कि एक्स फाइव को फाइव वाला बनाने के लिए आपको दो और तीन में चेंज करना होगा। किसमें चेंज करना होगा? दो और तीन में चेंज करना होगा, यानी स्क्वायर वाला टर्म चाहिए और क्यूब वाला टर्म चाहिए। आई बस समझ में? तो पहले x plus one by x से x square plus one by x square निकाल दीजिए। तो कैसे निकलेगा? तीन का स्क्वायर माइनस टू कितना हो जाएगा? नाइन माइनस टू बराबर सेवन। अब ये कैसे आ रहा है मेरे भाई, ये हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, लेक्चर फर्स्ट में ही हम ये सब बात बता चुके हैं। ओके, अब क्या कीजिए, इसमें क्यूब का भी तो यूज है, तो यहाँ पे क्या कीजिए, क्यूब भी जरा निकाल लीजिए। तो क्यूब कैसे निकलता है, जो भी नंबर दिया है क्यूब करके उसमें तीन गुना घटा लीजिए। ये कितना हो जाएगा सत्ताईस, ये नौ, तो कितना हो जाएगा अट्ठारह। हम बीच में क्यों जगह छोड़े हैं अभी आपको पता चलेगा। अब देखिए वैल्यू किसका निकलना है, x five plus one by x five, इसको आप क्या लिख सकते हैं, x square plus one by x square into x cube plus one by x cube minus x plus one by x. Value put कीजिए, इसका वैल्यू आपने निकाला सेवन, इसका वैल्यू आपने निकाला एटीन और इसका वैल्यू कितना दिया हुआ है थ्री। अठारह सते एक सौ छब्बीस माइनस थ्री, आंसर कितना आ जाएगा एक सौ तेईस।
आंसर कितना आ जाएगा? 123। बताइए ये टाइप आपको समझ में आया कि नहीं? हमने क्या किया, इसके मदद से स्क्वायर निकाल लिया, फिर इसी के मदद से क्या निकाल लिया, क्यूब निकाल लिया। जगह क्यों छोड़े हैं अभी आपको पता चलेगा। लेकिन अगर x5 और वन बाई एक्स फाइव का निकालना है तो ये आपका फॉर्मूला होता है, और ये फॉर्मूला याद करना कोई कठिन नहीं है। पांच को आप तीन और दो लिख सकते हैं, तीन और दो इसलिए लिखे कि दोनों के बीच का अंतर क्या है, एक है, और एक रहेगा तभी आपका इस तरह का मल्टीप्लाई फिर इसको कीजिएगा तो इतना आ जाएगा। अब हम लोग सेवन का बात कर रहे हैं, सेवन वाला कैसे बनेगा? तो देखिए मेरे भाई, अगर हम कहें, अगर हम कहें कि जरा सेवन वाला बनाइए, तो सेवन का फॉर्मूला क्या होता है जरा बताइए मुझे। सेवन का फॉर्मूला अभी बताया है, x cube plus one by x cube, जिसका आपने वैल्यू निकाल लिया है। फिर x four plus one by x four और minus x plus one by x. तो पावर फोर का तो वैल्यू नहीं निकाले हैं, तो यहाँ स्क्वायर के मदद से क्या निकालेंगे, पावर फोर निकालेंगे। अब समझ में आया कि क्यों हम जगह छोड़े थे। अब ये पावर फोर कैसे निकलेगा, फिर सेवन का स्क्वायर माइनस टू, सत सत्ते उनचास माइनस दो कितना हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आया कि नहीं आया? उम्मीद है कि इस तरह का बात भी आपको समझ में आया होगा। क्लियर है? किस तरह से किए, स्क्वायर के मदद से हमने क्या कर दिया, पावर फोर कर दिया। अब यहाँ पे वैल्यू पुट कीजिए, इसका वैल्यू आपको दिख रहा है कितना, अट्ठारह। फिर इसका वैल्यू आपको क्या दिख रहा है, सैतालीस दिख रहा है कि नहीं, देख सकते हैं सैतालीस है। ओके, क्लियर है आपको, यहाँ पे दिक्कत नहीं होना चाहिए। ओके, अब फिर यहाँ पे माइनस, इसका वैल्यू कितना दिया है, थ्री दिया है। क्लियर है? ओके, अब जरा देखिए यहाँ पे, अब 18 और सैतालीस में आपको मल्टीप्लाई करके और आपको क्या निकाल लेना है, आंसर को निकाल लेना है। क्लियर है? आ, एक चीज और, हम्म, हम्म, अब 18 में सैतालीस से गुना कर दीजिए, आठ सत्ते छप्पन के छः पाँच बारह और चौका बत्तीस के दो तीन और ये सात छः चार आठ, आठ सौ कितना छियालीस माइनस थ्री, यहाँ पे क्या आ जाएगा आठ सौ तैतालीस। उम्मीद है कि इस तरह के क्वेश्चन अगर आपको आ जाए तो आप बनाने में पीछे नहीं हटिएगा और आप आसानी से बना सकते हैं। उम्मीद है कि इस तरह का क्वेश्चन बनाने में आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो आप कंसेप्ट समझ गए होंगे कि अगर फाइव आ जाए, सेवन आ जाए तो इस तरह का भी क्वेश्चन आप आसानी से बना सकते हैं। इस पे और भी बातें होगी, अभी माइनस वाला बाकी है, एक दो क्वेश्चन और भी बातें होगी। तो आप देख सकते हैं कि आज का जो टाइप था वो थोड़ा गजब का टाइप था, अलग किस्म का टाइप था। टाइम लग रहा है लेकिन सारे क्वेश्चन का पैटर्न ही अलग है, डिफरेंट। आप समझ सकते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन नॉर्मल एग्जाम में पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन अगर जब आप बड़ा चीज कर लीजिएगा तो छोटा चीज करने में काफी आसान होगा। तो आप इस चैनल पे बने रहिए और हर एक लेक्चर को ज्वाइन कीजिए सुबह नौ बजे जो आपका मैथ की क्लास होती है। चलिए इस पे हम और भी बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।